गाइज आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जब एक प्रॉमिस फुलफिल हो जाती है एज रिजॉल्व्ड या फिर एज रिजेक्टेड, तब किस तरह से हम कुछ काम कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हम चाहेंगे कि अगर एक प्रॉमिस फुलफिल हो जाए तो आपको लेट से एक अलर्ट मारना है या फिर आपको कोई और काम करना है, आपको कोई दूसरा फंक्शन कॉल करना है, तो ये सारे काम आप लोग कैसे करोगे ये देखेंगे इस वीडियो में। डॉट देन और डॉट कैच दो मेथड्स होते हैं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started. Guys, पिछले वीडियो ने बहुत ज़्यादा आतंक मचाया। आप में से कई लोगों ने प्रॉमिस पे सवाल उठाए और मैं बहुत खुश हूँ कि आपने सवाल उठाए, क्योंकि उन सवालों का जवाब अब मैं आप लोगों को दे पाऊंगा बहुत अच्छे से। और मुझे पता चला कि क्या डाउट्स आ रहे हैं लोगों के। देखो भाई, सबसे पहले तो प्रॉमिस जो होता है वो यहाँ पर आपकी ज़िंदगी आसान बनाने के लिए, आपकी ज़िंदगी मुश्किल बनाने के लिए नहीं है। जल्दी से रैपल बना लेता हूँ और उसी के साथ साथ आपको बताता हूँ कि प्रॉमिस का मतलब होता है प्रॉमिस ऑफ कोड एग्जीक्यूशन, ताकि एक चीज़ एसिंक्रोनसली हो सके। कुल मिलाकर ये बात है और आप अपनी कस्टम प्रोमिसेस बना सकते हो। अब मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, मैं एक रैपल बना लेता हूँ सबसे पहले, और मैं ना H T M L, C S S, JavaScript में ही बनाऊँगा ताकि थोड़ा आपको वो ब्राउज़र वाली फील आए, ठीक है। और ये है हमारा वीडियो नंबर कौन सा है भाई साहब, fifty five, fifty five video number है ये हमारा, fifty five underscore then catch, इस नाम से मैं रैपल बनाऊंगा। अब देखो, सबसे पहले मैं आप लोग को ये बताना चाहता हूँ कि प्रॉमिस मुश्किल नहीं है और उसका प्रूफ है यहाँ पर। आप सिंपली क्या करो, स्क्रिप्ट खोलकर यहाँ पर लिखो let P is equal to new promise और इसके बाद आप लोग को लिखना है रिजॉल्व रिजेक्ट। ये भाई है सिंटेक्स, ये ना मैंने बनाया है ना शायद आपके पड़ोसी ने बनाया होगा, ठीक है। हो सकता है आप उसके पड़ोस में रहते हो जिसने बनाया हो, लेकिन वो एक अलग बात है। नाइन्टी परसेंट लोगों के, नाइन्टी नाइन परसेंट लोगों के पड़ोसी ने नहीं बनाया है। तो ये एक सिंटेक्स है जो कि हमें फॉलो करना है। अब प्रॉमिस का सिंटेक्स क्या कहता है, कहता है आप इसके अंदर जो भी चीज़ करोगे वो बैकग्राउंड में एग्जीक्यूट हो जाएगी। क्या होगा, वो बैकग्राउंड में एग्जीक्यूट हो जाएगी। और जब वो एग्जीक्यूट हो चुकेगी तब क्या होगा, तब आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा। कैसे, डॉट देन और डॉट कैच की सहायता से। प्रॉमिस क्या होती है, promise promise of code execution होता है। प्रॉमिस की एक स्टेट होती है। जैसे कि मैं इस प्रॉमिस के अंदर अगर मान लो सेट टाइम आउट डाल दूं और मैं कुछ ऐसा करूं, मैं कहूँ कि भाई देखो ऐसा है, इसको रन करना चार सेकंड्स के बाद या पाँच सेकंड्स के बाद, और करना कुछ मत, बस अलर्ट कर देना कि I am a promise and I am fulfilled, ठीक है। अब फुलफिल का मतलब क्या है, रिजॉल्व का मतलब क्या है, रिजेक्ट का मतलब क्या है। फुलफिल का मतलब कि भाई आप अब उससे निपट चुके हो। जैसे मान लो जोमेटो, जोमेटो का आपने ऑर्डर प्लेस किया कि भैया दो आलू के पराठे ला दो। अब आपका अगर वो आलू का पराठा नहीं ला पाया, मान लो ये हुआ कि भाई सॉरी सर आलू का पराठा नहीं है, जोमेटो सपोर्ट ने आपसे कहा हम आलू का पराठा नहीं ला सकते, ये आपका रिफंड आ गया। अब आप जो है आपका ऑर्डर फुलफिल हो चुका है, अब हमारा आपसे कोई मतलब नहीं है, मतलब इस ऑर्डर के लिहाज से कोई मतलब नहीं है।
रिजॉल्व का क्या मतलब है? ये लीजिए सर, ये आपका आलू पराठा, खा लीजिए इसको। रिजेक्ट का क्या मतलब है? रिजेक्ट का मतलब है कि आपका आलू का पराठा नहीं मिलेगा। अब फुलफिलमेंट हो सकता है या तो रिजॉल्व करके या रिजेक्ट करके, या तो आपको आलू पराठा मिला या नहीं मिला। आप इंतज़ार कर रहे हो बैठे हुए, आलू पराठा मिलेगा, आलू पराठा मिलेगा, आपकी प्रॉमिस अभी पेंडिंग है। क्या ये चीज़ सिंपल नहीं है? क्या ये चीज़ सिंपल नहीं है? मुझे तो लगता है बहुत सिंपल है यार, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं कंसोल डॉट लॉग करूँगा, यहाँ पर लिखूँगा प्रॉमिस इज़ पेंडिंग, ठीक है। और यहाँ पर मैं लिखूँगा, एक काम करता हूँ, मैं लिखता हूँ console dot log I am a promise and I am fulfilled. और फुलफिल करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे रिजॉल्व को कॉल करना पड़ेगा। और किस वैल्यू के साथ मैं इसको फुलफिल करना चाहता हूँ, मान लो मैं ट्रू वैल्यू के साथ इसको, यानी जो बूलियन मेरा ट्रू है उसके साथ फुलफिल करना चाहता हूँ, तो मैं कर सकता हूँ। मैं एक स्ट्रिंग के साथ फुलफिल कर सकता हूँ, मैं एक एरे के साथ फुलफिल कर सकता हूँ, मेरी मर्जी, ठीक है। अब देखो ये कोड जैसे ही चलेगा, ये प्रॉमिस पेंडिंग इमीडिएटली प्रिंट करेगा, फिर ये सेट टाइम आउट चलेगा, लेकिन ये प्रॉमिस अभी तक पेंडिंग स्टेट में रहेगी। और जैसे ही हमारी ये जो प्रॉमिस है वो रिजॉल्व हो जाएगी, आप लोग को ये कंसोल में देखने को मिल जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर, आप देखो यहाँ पर प्रॉमिस इज पेंडिंग लिख कर आ रहा है और पाँच सेकंड के बाद I am a promise and I am fulfilled. अगर मैं इमीडिएटली इस प्रॉमिस को यहाँ पर लिखूँ console dot log P, immediately लिखूँ अगर, तब क्या होगा? अगर मैं इमीडिएटली लिखूँ तो ये प्रॉमिस पेंडिंग है विच इज़ ट्रू, अभी इस पर कोई वैल्यू नहीं आई है, बट आ जाएगी वैल्यू जब ये फुलफिल हो जाएगी। तो देखो इसकी स्टेट पेंडिंग है और इसका रिजल्ट अनडिफाइंड है। रिजल्ट अनडिफाइंड क्यों है? क्योंकि इसमें अभी कोई वैल्यू नहीं आई है, ये रिजॉल्व भी नहीं हुई है प्रॉमिस, इसलिए इसका रिजल्ट अनडिफाइंड है। अगर ये रिजॉल्व हो चुकी होती तब आप लोग को यहाँ पर इसका रिजल्ट देखने को मिलता, समझ रहे हो आप लोग। तो अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, आप लोग को एक और कैच करके दिखाऊंगा, और वो क्या होगा, रिजॉल्व ना होके मैं इसको रिजेक्ट करूँगा प्रॉमिस को, ठीक है। और मैं लिखूँगा रिजेक्ट और न्यू एरर। मैं इस तरह से एरर थ्रो कर सकता हूँ JavaScript में, और यहाँ पर लिख दूंगा I am an error. Please bear with me, मैंने आप लोग को एरर अभी बढ़ाया नहीं है, बट आप ये समझ लो कि नए एरर को थ्रो करने के लिए इस सिंटेक्स का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। न्यू एरर को थ्रो करने के लिए इस सिंटेक्स का इस्तेमाल किया जाता है। अब इसको ज़रा रन करते हैं, रिलोड करके दिखाता हूँ आप लोग को। प्रॉमिस इज पेंडिंग, वेट कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं। पाँच सेकंड के बाद I am a promise and I am fulfilled लिख कर आ गया, लेकिन यहाँ पर लिख कर आ रहा है अनकॉट इन प्रॉमिस, क्योंकि इस प्रॉमिस ने एक एरर थ्रो कर दिया, ठीक है। मुझे टेक्निकली इसको रिजेक्टेड लिखना चाहिए, नहीं तो ये बात गलत हो जाएगी, क्योंकि ये अभी रिजेक्ट कर रहा हूँ मैं इस प्रॉमिस को। तो प्रॉमिस या तो रिजॉल्व हो सकती है या रिजेक्ट हो सकती है। रिजॉल्व जब होगी तब एक वैल्यू देगी, रिजेक्ट जब होगी तो एक एरर देगी, सिंपल सी बात है। और ये कोड का एग्जीक्यूशन एकदम पैरेलली चलेगा। अच्छा, अगर मैं दस प्रॉमिसेस बना लूँ, मान लो एक मैं और प्रॉमिस बना लूँ, मैं इस कोड को ही रेप्लिकेट मार दूँ पूरा यहाँ पर, और मैं इसको पी वन पी टू कर दूँ कि भाई ये प्रॉमिस वन है, ये प्रॉमिस टू है, और मैं एग्जैक्टली सेम चीज़ करूँ। पहली प्रॉमिस मेरी हो रही है रिजॉल्व और दूसरी प्रॉमिस हो रही है मेरी रिजेक्ट, ठीक है। मैं यहाँ पर इसको रिजॉल्व कर देता हूँ, रिजॉल्व और ये रिजेक्टेड हो जाएगा, इसका रिजॉल्व ट्रू को हटा देता हूँ, रिजेक्ट हो जाएगा ये। तो अगर मैं अभी यहाँ पर पी वन पी टू करूँ, पी वन पी टू और इसको रन करूँ, तो क्या पी वन और पी टू दस सेकेंड लेंगे चलने में? नहीं, दोनों पैरेलली फायर कर दिए जाएंगे और पाँच ही सेकंड के बाद आपको दोनों का रिजल्ट यहाँ पर मिल जाएगा। तो यही यही करने के लिए प्रॉमिस यूज़ होती है कि यार आपके पास पचास प्रॉमिसेस हो, पचास की पचास पैरेलली एग्जीक्यूट हो जाएंगी और एग्जीक्यूशन के बाद आप लोग को नोटिफाई कर दिया जाएगा। अब मान लो मैं ये चाहता हूँ कि यार जैसे ही पी वन कंप्लीट हो जाए तो कोई काम करना है, मैं प्रिंट नहीं करना चाहता, मैं चाहता हूँ पी वन डॉट देन कि भाई जब पी वन हो जाए तब क्या करो। यहाँ पर मैं लिखूँगा वैल्यू, ठीक है, और इसके बाद मैं क्या करूँगा, सिंपली उस वैल्यू को प्रिंट कर दूंगा, वैल्यू, ठीक है। और मैं क्या करूँगा, इसको रेप्लिकेट करूँगा और ये चीज़ पी टू के साथ भी करूँगा, पी टू के साथ भी ये चीज़ करूँगा। लेकिन एक काम करता हूँ, पहले पी वन के साथ ही करता हूँ, क्योंकि पी टू तो हमारी रिजेक्ट हो रही है ना, पी वन हमारी रिजॉल्व हो रही है, पी टू रिजेक्ट हो रही है। रिलोड करूँगा, promise is pending, promise is pending, that makes a lot of sense. पाँच सेकेंड बीतेंगे और यहाँ पर देखो कि ये प्रॉमिस रिजॉल्व हो चुकी है, लेकिन ये प्रॉमिस रिजेक्ट हो चुकी है, इसलिए आपको एरर भी दिखाया जा रहा है, ठीक है। टेक्निकली आप कुछ भी यहाँ पर नहीं करते हो, आप सारा काम यहाँ करते हो डॉट देन और डॉट कैच को यूज़ करके। यहाँ पर कंसोल लॉग्स हम नहीं करते हैं, ठीक है। तो हमें भी यहाँ पर क्या करेंगे कि पी वन डॉट देन तो मैंने ये कर दिया, अब मैं अगर इसको रिलोड करूँ तो promise is pending, promise is pending, पाँच सेकंड बीतने दो और इसके बाद देखना यहाँ पर लिख कर आएगा इसकी तो वैल्यू आ गई और इसने एरर थ्रो कर दिया तो कंसोल में एरर आ गया, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि यार ये जो एरर पी टू यहाँ पर थ्रो कर रही है मैं उसको कैच करना चाहता हूँ। मैं कहूँगा यार एरर नहीं आना चाहिए, तो मैं P two dot catch syntax का यूज़ कर सकता हूँ और मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, कंसोल डॉट लॉग कर दूंगा और यहाँ पर लिखूँगा some error occurred in P two, ठीक है। इसको सेव होने देता हूँ, रिलोड करता हूँ और पाँच सेकंड बीतने के बाद आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा ट्रू और some error occurred in P two. एक चीज़ नोटिस करिए आपने, हमने एरर को कैच कर लिया तो हमें कंसोल में अब एरर देखने को नहीं मिला क्योंकि हमने उस एरर को हैंडल कर लिया, ठीक है। अब आ जाओ यार नोट्स में। तो मुझे पता है अभी भी कंफ्यूजिंग है, अभी भी आपके दिमाग में कंफ्यूजन होगा, तो इसलिए मैं यहाँ से नहीं यहाँ से नोट्स पढ़ना शुरू करूँगा। और ये चीज़ हमको रीआइटरेट करनी पड़ेगी यार, हमें प्रोमिसेस समझनी है तो हमें दोबारा आना पड़ेगा पीछे और दोबारा समझना पड़ेगा। The solution to the callback hell is promises, कैसे वो मैं अभी थोड़ी देर में बताऊंगा। Promise is a promise of code execution, ये हमने देखा। The code either executes or fails, in both the cases subscriber will be notified. Dot then और डॉट कैच मेथड से हम नोटिफाई कर सकते हैं सब्सक्राइबर को कि आपकी वैल्यू मिल गई या फिर आपका ये एरर है जो कि थ्रो कर दिया गया है। The syntax of promise looks like this. आपको promise is equal to new promise, function resolve reject, ये बिल्ट इन कॉल बैक्स हैं।
JavaScript इंजन देता है हमको, हमने नहीं बनाई, आपके पड़ोसी ने नहीं बनाई, मेरे ताऊ जी ने नहीं बनाई, ठीक है। रिजॉल्व रिजेक्ट आप कॉल कर सकते हो, इसके अंदर रिजॉल्व कॉल करोगे तो एक वैल्यू के साथ आपकी प्रॉमिस रिजॉल्व हो जाएगी, यानी कि फुलफिलमेंट एज रिजॉल्व हो जाएगा। फुलफिलमेंट दो तरीके से हो सकता है प्रॉमिस का, या तो रिजॉल्व होगा या रिजेक्ट होगा। अगर आप चाहते हो कि रिजॉल्व हो जाए एक वैल्यू में तो वो fulfilment as a resolved value होगा, और वो फुलफिलमेंट मैं खुद से बोल रहा हूँ, ये मेरा ओपिनियन है, हैप्पी रिजोल्यूशन होता है कि भाई एक वैल्यू मिल गई आपको, अब वैल्यू चाह रहे थे। रिजेक्ट मतलब unexpected resolution, sorry unexpected fulfilment, जो कि एक एरर में आप लोगों को दिया जाता है, तो वो एक हैप्पी फुलफिलमेंट नहीं है। Resolve and reject are two callbacks provided by the JavaScript itself. They are called like this. आप रिजॉल्व के अंदर वैल्यू डाल के ये इंडिकेट कर सकते हो कि जॉब फिनिश हो गई है सक्सेसफुली। रिजेक्ट के बाद एरर डाल के आप ये इंडिकेट कर सकते हो कि जॉब फेल हो चुकी है। The promise object returned by the new promise constructor has these properties. Her promise की एक स्टेट होती है, एक रिजल्ट होता है। इनिशियली पेंडिंग होती है स्टेट और उसके बाद फुलफिल्ड या रिजेक्टेड। जैसे कि यहाँ पर अगर मैं आपको पी वन दिखा दूँ अभी, ठीक है, तो ये देखो यहाँ पर फुलफिल्ड ट्रू आ गया, ये फुलफिल हो चुकी है, फुलफिल्ड आ गया, ठीक है। और पी टू अगर मैं आपको दिखाऊँ तो ये रिजेक्टेड आ गया, ठीक है, कि भाई ये इस एरर से रिजेक्ट हो चुकी है। तो फुलफिल्ड और रिजेक्टेड ये दो स्टेट्स होती हैं, ठीक है। Initially undefined then changes to value if resolve और एरर when rejected, ठीक है। अब कंज्यूमर्स की बात करते हैं, कैसे पता चलेगा कि प्रॉमिस ने एक वैल्यू दी या फिर एक एरर दिया। आप कॉल कर सकते हो डॉट देन और डॉट कैच को। The consuming code can retrieve the final result of a promise through then and catch calls, ठीक है। The most fundamental one is then. आप प्रॉमिस डॉट देन करते हो, दो फंक्शंस आप पास कर सकते हो, एक रिजल्ट और एक एरर, ठीक है। मैंने सिर्फ एक किया क्योंकि मैं सिर्फ रिजल्ट में इंटरेस्टेड था, तो मैंने ये वाला फंक्शन पास किया जो मैंने अभी हाईलाइट कर रखा है। अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर देखो, जो मैंने हाईलाइट कर रखा है वो पास किया। लेकिन मैं यहीं के यहीं एरर भी कैच कर सकता हूँ। जैसे कि मैं अगर पी टू डॉट देन करूँ, P two dot catch use ना करना चाहूँ, तो मैं इसके बाद ही एक एरर के लिए कॉल बैक दे सकता हूँ। बट अभी कंफ्यूज नहीं करना चाहूँगा आपको। सबसे ज़्यादा most frequently used dot then calls ऐसी दिखाई देती हैं कि आप पी वन डॉट देन करते हो, उसके बाद वैल्यू पास करते हो फंक्शन को, and finally console dot log value कर देते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि most fundamental one is then, promise dot then, आपने फंक्शन लिखा रिजल्ट, इसके बाद आपने उसको हैंडल कर लिया रिजल्ट को, फंक्शन एरर और आपने एरर हैंडल कर लिया। आप किसी भी एक प्रॉमिस को ऐसे देखो कि ये नेटवर्क से डेटा फेच कर रही है, ठीक है, नेटवर्क से डेटा फेच कर रही है। अब डेटा आ भी सकता है, हो सकता है डेटा आने में कोई दिक्कत हो जाए, आपका नेट कट जाए, आपका तार कोई काट दे रास्ते में जब डेटा आ रहा है, तो भाई एरर तो आ ही सकता है, आपके हाथ में नहीं है, कितनी अच्छी कोडिंग कर लो आप, तो वो एरर को आपको हैंडल करना पड़ेगा। तो वो एरर को कैसे हैंडल करोगे आप, आप डॉट कैच का यूज़ करके करोगे हैंडल। अब यहाँ पढ़ते हैं, if we are interested only in successful completions we can provide only one function argument to dot then, जो कि मैंने आपको करके भी दिखाया। अब यहाँ पर देख सकते हो, मैंने यहाँ पर आपको करके भी दिखाया। अब आप लोग यहाँ पर देखो, कि ये प्रॉमिस है और ये डॉट देन अलर्ट मैंने इसको दे दिया, यानी कि अलर्ट मैं इसको दूंगा तो जो भी वैल्यू होगी वो मुझे अलर्ट होकर मिल जाएगी। इस सिंटेक्स से कंफ्यूज मत होना। मैं डॉट देन को क्या देता हूँ, एक फंक्शन देता हूँ ना, खुद बनाता हूँ मैं फंक्शन, मैंने अलर्ट दे दिया, ठीक है। वही बात है, जो भी वैल्यू होगी प्रॉमिस की, जिस भी वैल्यू में रिजॉल्व होगा वो अलर्ट हो जाएगी। ये सिंटेक्स अगर आप लिखोगे तो, और मैं चाहता हूँ आप लोग लिखना, लिखना इसको ब्राउजर में, ठीक है, ये तो Repl पे कहीं पे भी लिखना। If we are interested only in errors we can use null as the first arguments and, uh, उसके बाद जो दूसरा आर्ग्यूमेंट है वो हम एरर हैंडल करने वाला फंक्शन दे सकते हैं, या फिर हम डॉट कैच को यूज़ कर सकते हैं, और we can use dot catch. आपके पास दोनों ही यहाँ पर जो है ऑप्शंस है। अब देखो मैंने आपको बताया to, to get the value और यहाँ पर to get the error, to catch the errors कहूँगा इसको मैं, ठीक है। और टी को कैपिटल कर देते हैं यार, सुंदर लगेगा कोड हमारा। तो डॉट कैच करके हम लोग यहाँ पर कुछ ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। अब अगर मैं मान लो ये ना यूज़ करना चाहूँ, पी टू डॉट कैच ना यूज़ करना चाहूँ, तो मैं कुछ ऐसा कर सकता हूँ। मैं कह सकता हूँ पी टू डॉट देन और उसके बाद मैं एक तो वैल्यू अगर मिल गई मुझे तब मैं क्या करूँगा, और अगर वैल्यू मुझे नहीं मिली तब मैं क्या करूँगा, तो मैं एक फंक्शन ऐसे दे दूँगा एरर करके। फॉर्मेट करता हूँ कोड को। अरे कोड फॉर्मेटर कहाँ गए तुम, चलो कोई बात नहीं। अब हम क्या करेंगे, मैंने यहाँ पर एरर दे दिया, मैंने यहाँ पर, और ये कॉमा हटाऊंगा मैं यहाँ से, डॉट देन वैल्यू और यहाँ पर एरर, और कंसोल डॉट लॉग मैं यहाँ पर एरर कर दूंगा, ठीक है। तो अगर मैं अभी इसको रन करूँ तो दोनों प्रोमिसेस पेंडिंग है। पहली प्रॉमिस सबसे पहले, सबसे पहले क्या, दोनों ही पाँच पाँच सेकंड में होंगी पैरेलली रिजॉल्व। तो देखो ये वाली रिजॉल्व हुई और ये वाली यहाँ पर देखो एरर प्रिंट हो गया कंसोल में, ठीक है। और मैं अगर ये पी टू डॉट कैच भी हटा दूँ ना, मुझे actually P two dot catch हटा देना चाहिए था ताकि हम लोग ये वेरीफाई कर सकें कि एरर अभी भी हमारे कैच किए जा रहे हैं। अब देखो पाँच सेकंड के बाद आपको एरर थ्रो होकर नहीं मिलेगा। अगर मैं ये वाली कॉल हटा दूँ, इसकी जो सेकंड आर्ग्यूमेंट है वो हटा दूँ अगर, तब मुझे एरर देखने को मिलेगा, ठीक है। ये, ये बात बिल्कुल आप लोग समझ लो, ठीक है। आपको एरर देखने को मिलेगा। अगर मैंने इसको ऐसे कर दिया और मैंने रिलोड किया तो मुझे अब एरर देखने को मिलेगा पाँच सेकंड के बाद। मुझे पाँच सेकंड के बाद एरर क्यों देखने को मिलेगा, क्योंकि मैंने सिर्फ पी टू डॉट देन किया, मैंने एज्यूम कर लिया कि एरर आएगा ही नहीं। तो इसीलिए आपको कैच भी करना है एरर्स। आपको जहाँ जहाँ लगता है कि यार मेरी स्क्रिप्ट एरर थ्रो कर सकती है, आपको वहाँ वहाँ कैच भी करना है, ठीक है। इसका एक क्लासिक एग्जांपल देना चाहूँगा नेटवर्क कॉल्स, ठीक है। नेटवर्क कॉल्स का, कि अगर आप लोग नेटवर्क से कॉल करना चाहते हो और कुछ डेटा रिसीव करना चाहते हो तो दो बातें होंगी, या तो आपको डेटा मिलेगा या आपको डेटा नहीं मिलेगा। अगर आपको डेटा नहीं मिलेगा तब आप रिजेक्ट कर दोगे प्रॉमिस, वरना रिजॉल्व कर दोगे। अब अगले वीडियो में हम एक बड़ा सही काम करने वाले हैं, बड़ा मज़ेदार काम करने वाले हैं, और वो है हमारी क्विज़, जिसमें कि हम लोग लोड स्क्रिप्ट फंक्शन को लिखेंगे प्रॉमिसेस का इस्तेमाल करके। बड़ा मज़ा आने वाला है और बड़ा समझ में आएगा आप लोगों को चीज़ें क्यों कर रहे हैं जैसे कि हम कर रहे हैं, ठीक है। Why things are done the way that they are, ठीक है। फिर उसके बाद प्रॉमिस चेनिंग को देखेंगे और काफ़ी मज़ा आने वाला है इस चैप्टर में। और फाइनली जब हम प्रोजेक्ट्स वगैरह बनाएंगे ना तो प्रॉमिस तो क्लियर हो ही जाना है आपको। तो इस बात की तो टेंशन मत लेना कि यार मुझे क्लियर नहीं होगा, मैं बस यहाँ पर नोट्स लेके बैठा हुआ हूँ या बैठी हुई हूँ और मुझे कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है और मैं बस करे जा रही हूँ। अभी थोड़ा सा टाइम दो, टाइम लगता है इन सब चीज़ों को समझने में, लेकिन ये चीज़ वो है जो कि अगर आपको समझ में आ गई ज़िंदगी बदल जाएगी आपकी, सच में बदल जाएगी ज़िंदगी, क्योंकि the way you will code after understanding this will be phenomenal. With that said, आप लोग JavaScript की Playlist को एक्सेस कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.